Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो आज की इस वीडियो में हम JKP SI का नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो है साइंस वाला सेक्शन। इस सेक्शन को हम यहाँ पर स्टार्ट करें बायोलॉजी से। तो बायोलॉजी में हम जब यहाँ पे बात करते हैं, बायो की बात करते हैं, हम पहले पढ़ने जा रहे हैं ह्यूमन हार्ट के बारे में और ब्लड के बारे में। ये दो टॉपिक जो है वो आज के इस लेक्चर में हम कवर करने जा रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आएगा। और आपने बस एक काम करते जाना, videos को शेयर करते जाना, क्योंकि आपकी तरफ से रिस्पांस जब हमारे पास कम आता है तो हम भी थोड़ा सा डीमोटिवेटेड फील करते हैं और अच्छे से कंटेंट नहीं ला पाते हैं। अभी आपका इंडियन पॉलिटी जैसे सब्जेक्ट कवर हो चुके हैं, वर्ल्ड ज्योग्राफी जैसे बड़े बड़े सब्जेक्ट आपके कवर हो चुके हैं, reasoning की प्लेलिस्ट अलग से बनाई है, English की प्लेलिस्ट है, मैथमेटिक्स के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक थे डीआई जैसे वो आपके कंप्लीट हो चुके हैं। इतना सब करने के बाद आपकी तरफ थोड़ा रिस्पांस कम मिलता है तो हम भी थोड़ा वैसे कंटेंट कोशिश करते हैं कि और अच्छा लाएँ, लेकिन आपकी तरफ से रिस्पांस नहीं मिलता। अब साइंस की सीरीज स्टार्ट करें, आपकी तरफ से शेयर आपने करते जाना है, आपकी तरफ से अच्छा रिस्पांस मिलता जाएगा, हमारी तरफ से और बेटर रिस्पांस होता जाएगा। तो जो नोट्स मिलते रहेंगे आपको हमेशा की जैसे पॉलिटी में नोट्स मिल रहे थे, अब साइंस के नेक्स्ट लेक्चर के नोट्स भी आपको मिलते जाएंगे इसी फॉर्मेट में जैसे आपको पढ़ा रहा हूँ, आपको प्रोवाइड हो जाएंगे हमारे टेलीग्राम पे, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे आपको उसका लिंक वगैरह भी मिल जाएगा, वहाँ पे जाके देख लेना। स्टार्ट करते हैं ह्यूमन हार्ट के बारे में पढ़ने जा रहे हैं आज के इस लेक्चर में, और ब्लड के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। कुछ हम पढ़ाएंगे, कुछ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे और जो टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पे बात करते हैं इस चैप्टर की, जब हम यहाँ पे बात करते हैं, एक सेकंड रुक जाओ, देखो यहाँ पर ह्यूमन हार्ट की बात कर रहे हैं हम, पहले दिल की बात करें, हम सबसे पहले उसमें किसकी बात करने वाले हैं, हम सबसे पहले यहाँ पे ब्लड के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखो ब्लड की बात करें क्योंकि ह्यूमन हार्ट, हमारे दिल का काम क्या है, वो एक्चुअल में क्या है, पंपिंग ऑर्गन है। खून को पूरी बॉडी में मतलब एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहा है। कौन लेके जा रहा है, हमारा ह्यूमन हार्ट जो उसमें हेल्प कर रहा है, खून को पंप करने का काम कर। जो ब्लड की बात कर रहे हैं, अब ब्लड क्या होता है, किस किस से बना होता है, आपको पहले वो पता होना चाहिए, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। उससे भी पहले कुछ बातें और इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए। जैसे देखो कुछ मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ फैक्ट्स आपने बताने हैं। जैसे आपसे एग्जाम में कभी कभी पूछ लेता है कि ब्लड की जो डेंसिटी कितनी होती है, तो डेंसिटी का कंसेप्ट आपको लास्ट में भी समझा चुका था। ब्लड की जो डेंसिटी है वो one zero six zero kilogram पर मीटर क्यूब होता है, है ना। आपको पता है हमारे वाटर की बात करें, पानी की बात करें, उसकी डेंसिटी कितनी होती है, उसकी डेंसिटी होती है एक हज़ार, मतलब एक मीटर क्यूब की कोई चीज़ ले लो, उसमें पानी भरोगे एक हज़ार के जी आएगा। सेम एक मीटर क्यूब को कोई डब्बा ले लो, उसमें अगर खून भरना स्टार्ट कर दोगे तो एक हज़ार साठ के जी आ जाएगा, यानी कि खून जो है वो थोड़ा हैवियर होता है ब्लड पानी के कंपैरिजन में। तो एक हज़ार साठ के जी इसकी पर मीटर क्यूब इसकी डेंसिटी होती है। ये कुछ बेसिक फैक्ट्स है जो आपको स्टडी करने होते हैं। उसी तरीके से जब हम यहाँ पे बात करते हैं इसकी ब्लड की, जब हम बात करते हैं इसके बारे में कि जैसे इसकी इसका पीएच वगैरह कितना है, तो वो सेवन पॉइंट थ्री से लेकर सेवन पॉइंट फोर तक इसका पीएच वगैरह वेरी करता है। ये इस तरह के कुछ फैक्ट्स वगैरह रहते हैं जो आपको पढ़ने होते हैं, जो आपको एग्जाम में डायरेक्टली पूछ ले जाते हैं। अब जो मैं फैक्ट्स मैं आपको बता रहा हूँ, अब आप वीडियो को कंटिन्यू करते जाओगे, वीडियो को देखते जाओगे, उसके बाद जो फैक्ट मैं नहीं बता पाऊंगा वो आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताने हैं। पहला क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ आज का कि ब्लड की स्टडी को क्या कहा जाता है।
जैसे होता है ना पर्टिकुलर हर एक चीज़ की स्टडी को ये कहते हैं, ब्लड की स्टडी को कहते हैं, वो अपने बताना है। अब हम आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखो ब्लड की बात करेंगे, ब्लड को दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है। यहाँ से समझना, यहाँ से आपका लेक्चर स्टार्ट होता है। ब्लड की हम बात करेंगे, इसे दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है। एक होता है प्लाज्मा, एक होता है ब्लड कार्पुसल्स। समझ गए हो? यानी कि ब्लड जो हमारे पास है वो दो हिस्सों में बन चुका है। एक है प्लाज्मा, जैसे आपको ये देखने को ब्लड वेसल देखने को मिल रही होगी। ब्लड वेसल एक तरह से पाइप बोल सकते हो जिसके बीच में ब्लड फ्लो करता है। जैसे आपके घर में कोई मोटर है, कुछ पंप वगैरह है, वहाँ से पानी को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना है तो एक पाइप लगी होगी, उस पाइप से पानी फ्लो करेगा। उसी तरीके से ब्लड वेसल आपको देखने को मिल रही है, इसके बीच से खून वगैरह फ्लो करता है, क्योंकि आपकी पूरी बॉडी में ब्लड ने कैरी करना है ना, कैरी ने मूवमेंट करनी है ब्लड ने। अब ब्लड खुले में थोड़ी घूमता रहेगा, ऐसे बाहर आ गया ऐसे ब्लड भागता रहेगा। वहाँ पे एक नेटवर्क होगा ना, ये ब्लड वेसल्स है जिनके बीच में ब्लड जो है मूवमेंट करता है। तो ब्लड वेसल्स के बीच में यहाँ पे आपको प्लाज्मा देखने को मिल रहा होगा। इसका मतलब क्या है, प्लाज्मा क्या है, जो लिक्विड वाला पोर्शन आपको देखने को मिलता है खून में, वो प्लाज्मा है। जनरली आप देखते हैं जब खून वगैरह चढ़ता है किसी को, ब्लड वगैरह की जब हम बात करते हैं, ये इस तरह का कलर आपको देखने को मिल रहा है। ये क्या चीज़ है, ये प्लाज्मा ही है। तो प्लाज्मा आपको समझ आ गया। हमारे पूरे खून की बात करें, ब्लड की बात करें, हमने कहा ब्लड को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया है, एक हमने प्लाज्मा बोल दिया, एक हमने ब्लड कार्पुसल्स बोल दिया। समझ गए हो? तो पूरे खून में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ होती है, पूरे खून की बात करेंगे उसमें सबसे ज़्यादा क्या होता है, प्लाज्मा होता है। प्लाज्मा जो है वो वेरी करता है डिफरेंट सोर्सेज में, कुछ सोर्सेज में 60% का होता है, कुछ में 65% का होता है। तो आप एवरेज 60% मान के चलो कि पूरे खून में 60% तो सिर्फ हमारे पास क्या होता है, 60% सिर्फ हमारे पास प्लाज्मा। एक बार पहले फ़ोन चार्जिंग में लगा दूँ, बैटरी लो होगी इसकी। चलो भाई यहाँ पे फ़ोन की बैटरी लो हो गई तो पहले फ़ोन को चार्जिंग में लगाना ज़रूरी था। चलो हम यहाँ पे बात करते हैं ब्लड वगैरह के बारे में, कितना है यहाँ पे भाई ब्लड वगैरह की हमने बात की तो 60% आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या है, हमने कहा सबसे दस में प्लाज्मा रहता है, बाकी जो बच के 40% के करीब वो क्या हो जाएगा, ब्लड कार्पसल्स हो जाएगा। जो ब्लड कार्पसल्स की बात करते हैं उसमें तीन पार्ट्स और आते हैं। ब्लड कार्पसल्स मतलब सेल्स की बात कर रहे हैं। देखो हमने क्या कहा, एक तरह से हमने कहा ये ब्लड है मान के चलो, ठीक है। ब्लड को हमने दो हिस्सों में बांट दिया, एक हमने बोल दिया प्लाज्मा, एक हमने बोल दिया ब्लड कार्पसल्स। अभी जो ब्लड कार्पसल्स थे इनको तीन पार्ट में और डिवाइड किया हुआ है। एक हमारे पास होते हैं आरबीसी, एक होता है डब्ल्यूबीसी, एक होते हैं प्लेटलेट्स। समझ गए हो, इतना कंसेप्ट समझ आ गया, ठीक है। एक हो गया प्लाज्मा, एक हो गया ब्लड कार्पसल्स। ज्यादा क्या है प्लाज्मा, कम क्या है ब्लड कार्पसल्स। ब्लड कार्पसल्स को तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। एक होते हैं आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स, एक होते हैं डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स, और एक होते हैं प्लेटलेट्स। इतना आपको समझ आ गया, क्लियर हो गया। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ब्लड में सबसे ज्यादा क्या होता है तो प्लाज्मा होता है, समझ गए हो। और अगर पूछा जाएगा, ठीक है प्लाज्मा छोड़ दो, अगर पूछेगा ब्लड कार्पसल्स की बात करें इसमें ज्यादा क्या होता है, इसमें तीन चीजें ना, इन तीनों में से सबसे ज्यादा क्या होता है, आरबीसी होता है। अगर पूरे ब्लड में ज्यादा क्या है तो वो प्लाज्मा ज्यादा है, अगर ब्लड कार्पसल्स में ज्यादा क्या है तो वो आरबीसी ज्यादा है। इतना समझ आ गया। अब अगर पूछेगा कि प्लाज्मा में ज़्यादा क्या होता है तो प्लाज्मा में नब्बे परसेंट तो पानी होता है, बाकी सात परसेंट के करीब प्रोटीन वगैरह होते हैं। नाइन्टी परसेंट पानी होता है तभी तो लिक्विड पोर्शन आपको देखने को मिलता है प्लाज्मा वाला।
इतना आप सभी को यहाँ पर समझ आ गया होगा ब्लड के बारे में। तो आगे चलते हैं, इसी के साथ नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं, वहाँ पे देखते हैं क्या चलता है। तो ये बेसिक कंसेप्ट आपको सारे समझ आए होंगे, इनके शेप शेप देख लो कैसे देखने को मिलते हैं। तो बाकी बाकी चलते हैं और देख लेते हैं। देखो यहाँ पे ब्लड की फॉर्मेशन के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि ब्लड बनता कहाँ पर है। ब्लड की जो फॉर्मेशन है वो कहाँ पर होती है? बोन मैरो में यहाँ पे जो ब्लड की फॉर्मेशन होती है। जैसे आपको ये बोन देखने को मिल रहा है, बोन में बोन मैरो आपको देखने को मिल रहा है। जो बोन मैरो वाला पोर्शन है, अगर मैं आपको थोड़ा जूम कर सकूँ यहाँ पे, आपको अब देखने को मिल रहा होगा। तो ब्लड की फॉर्मेशन कहाँ पर होती है भाई? ब्लड की फॉर्मेशन जो है वो बोन मैरो में होती है। इतना आपको समझ आ गया। तो ब्लड स्टोर कहाँ पर होता है? ये आपको स्प्लीन देखने को मिल रहा होगा, ये आपको यहाँ पे स्टोमक के इस तरफ, किडनी के इस तरफ आपको देखने को मिल रहा होगा स्प्लीन वाला पोर्शन। तो ब्लड स्टोर कहाँ पर होता है? क्योंकि अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा ब्लड स्टोर कहाँ पर होता है, एक जगह ऑप्शन आपको हार्ट का ऑप्शन देखो दिल में स्टोर होता है, तो भाई दिल में ब्लड स्टोर नहीं होता। ब्लड जो स्टोरेज होती है, ब्लड की स्टोरेज कहाँ पर होती है? वो स्प्लीन में होती है। तो स्प्लीन आपको देखने को मिल रहा होगा इस तरह का रहता है। यहाँ पे ब्लड जो थोड़ा बहुत बच जाता है वो कुछ देर के लिए जो स्टोर रहता है वो यहाँ पे, बाकी तो ब्लड मूवमेंट करता रहता है। कुछ टाइम के लिए जो ब्लड स्टोर होता है वो कहाँ पर होता है? वो इस स्प्लीन में होता है। तो ब्लड की फॉर्मेशन कहाँ पर होती है? बोन मैरो में होती है। और ब्लड स्टोर कहाँ पर होता है? स्प्लीन में होता है। इतने कंसेप्ट आपको समझ आ गए होंगे। इसी के साथ आगे चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। अभी तक क्या पढ़ा हमने? ब्लड के बारे में पढ़ा। ब्लड को दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है, एक प्लाज्मा था, एक कार्पसल्स था, फिर कार्पसल्स को तीन हिस्सों में डिवाइड किया हुआ था, वो सब कुछ आगे चला गया। फिर जब हम कार्पसल्स के बाद हम दूसरी स्लाइड पर आए, हमने कहा कि भाई आरबीसी डब्ल्यूबीसी वो पढ़ लिया। अब हमने बात की कि ब्लड स्टोर कहाँ पे होता है, ब्लड बनता कहाँ पर है। ये वाले कंसेप्ट भी क्लियर हो गए। तो आगे चलते हैं। हमने पहले प्लाज्मा की बात करते हैं, ठीक है। ये जो प्लाज्मा है इसका काम क्या होता है भाई? प्लाज्मा जो हमने खाना जो भी खा लिया, जो हमने खाना डाइजेस्ट कर लिया, खाना हमने खा लिया है, अब उसको पूरी बॉडी तक पहुंचाना है, क्योंकि हमारे जो खाने से जो एनर्जी वगैरह बनेगी बाद में जाके वो हर जगह पहुंचनी चाहिए, तो यानी कि खाने को भी हर जगह पहुंचना पड़ेगा। तो जो हमारा खाना खा लिया था हमने, डाइजेशन के बारे में आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे, तो जो हमने डाइजेशन कर लिया, खाना जो हमने खा लिया, अब जो हमने खाना डाइजेस्ट कर लिया है वो पूरी बॉडी में कहाँ से कैसे मूवमेंट करेगा? क्या वो भी बाढ़ के साथ जाता, जैसे बाढ़ आके सब कुछ भाग के ले जाएगी, वैसे कुछ होगा? नहीं, वैसे नहीं होता ना। तो जो हमारा खून है, खून में जो प्लाज्मा होता है, ब्लड में आपको बताया एक तरफ प्लाज्मा होता है, एक तरफ कार्पसल्स होते हैं। ये जो प्लाज्मा वाला पोर्शन है यही जो है वो डाइजेस्टेड फूड को अपने साथ लेके जाएगा। हार्मोन्स को कौन ट्रांसपोर्ट करेगा? ये जो प्लाज्मा है यही हार्मोन्स को ट्रांसपोर्ट करेगा। हमारी बॉडी के थर्मल एनर्जी को कौन मेंटेन करता है? हमारी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहता है, है ना, सर्दी हो गर्मी हो बॉडी का टेम्परेचर सेम रहता है, है ना। इंटरनल टेम्परेचर की बात करेंगे वो कौन मेंटेन करने का काम करता है? क्योंकि ब्लड फुल फ्लो करता रहता है, जब मूवमेंट वगैरह होती रहेगी, हीट एक्सचेंज वगैरह होती जाएगी, तो ब्लड जो टेम्परेचर वो नॉर्मल रहता है, एक जैसा रहता है ना। तो ये कौन मेंटेन करता है? थर्मल एनर्जी वगैरह प्लाज्मा मेंटेन करता है। तो प्लाज्मा के काम आपको समझ आएगा भाई प्लाज्मा काम वगैरह क्या क्या करता है। आगे बढ़ते हैं आरबीसी के बारे में। देखो आरबीसी का, डब्ल्यूबीसी का और अगर हम बात करेंगे यहाँ पे अपना प्लेटलेट्स का, इन सभी के एक नाम और हैं। आरबीसी को और क्या बोलते हैं? रेड ब्लड सेल्स की बात की हमने, इसको और क्या कहा जाता है? इसको अर्थोसाइट्स भी कहा जाता है। ये नाम आपको याद रखना पड़ेगा।
देखो इनकी लाइफ कितनी होती है, एक देर के बाद ये मर जाएंगे, फिर नए बनेंगे, मर जाएंगे, नए बनेंगे, इस तरह से चलता रहता है। तो एक टाइम जो आरबीसी बन गए उनकी लाइफ कितनी होती है, एवरेज उनकी लाइफ जो है सौ से लेकर एक सौ बीस दिन के बीच में वैरी करती है। ये हम आरबीसी की बात करते हैं, इनकी लाइफ की बात कर रहे हैं। तो क्या आ, हम न्यूक्लियस वगैरह होता है हमारे सेल वगैरह भी हम पढ़ेंगे बाद में। तो क्या आरबीसी की बात करें इसमें न्यूक्लियस होता है? नहीं, आरबीसी में किसी भी तरह का न्यूक्लियस नहीं देखने को मिलता है। इसकी शेप कैसी होती है? बाइकनकेव शेप होती है। इसका काउंट कितना होता है? ये आरबीसी होते कितने हैं? चार से पाँच मिलियन, चार से पाँच मिलियन, एक मिलियन दस लाख के बराबर। इसका मतलब आरबीसी का जो काउंट होता है वो चालीस लाख से पचास लाख तक रहता है। समझ गए हो? चालीस लाख से पचास लाख तक आरबीसी आते हैं। हमारे पूरे बॉडी में नहीं रहते, सिर्फ एक एम एम क्यूब में रहते हैं, एक क्यूबिक मीटर में एम एम में रहते हैं। समझ गए हो? पूरी बॉडी में नहीं, एक छोटे से हिस्से में जो है वो चालीस से पचास लाख तक आरबीसी देखने को मिलती हैं। तो आपसे जनरल एग्जाम में काउंट पूछ जाता है आरबीसी का, ये पर क्यूबिक एम एम वगैरह कम ही होगा, लेकिन काउंट याद रखना पड़ेगा। चालीस से फोर से फाइव मिलियन कर लो या चालीस से पचास लाख का कर लो, ठीक है। और आरबीसी की फॉर्मेशन भी कहाँ पे होती है? बोन मैरो में होती है, आपको देखने को मिल रहा होगा। इतने कंसेप्ट आपको समझ आ गए। हमारे खून का कलर लाल होता है, रेड कलर का होता है। रेड कलर का क्यों होता है भाई? हेमोग्लोबिन के कारण होता है। हेमोग्लोबिन में क्या होता है? आयरन होता है। उस आयरन की वजह से हमारे खून का रंग कौन सा होता है? हमारे खून का रंग उसकी वजह से लाल कलर का बन जाएगा। अगर हम बात करेंगे हमारा जो हेमोग्लोबिन कंटेंट है, जब आप खून के लिए जाते हो कि भाई हमारा खून कितना है बॉडी में, वो पूरी बॉडी में जितना खून है, यहाँ से आप ये चीज़ मुझे सर्च करके बताओ कि हमारी बॉडी में खून होता है कि चलो मैं आपको छः लीटर के करीब ब्लड होता है हमारी बॉडी में, ठीक है। लेकिन जब आप जाते हो ब्लड टेस्ट करवाने के लिए, आप पूछो हमारा खून कितना है, वो बोलते हैं तेरह ग्राम, चौदह ग्राम, पंद्रह ग्राम, सोलह ग्राम, इस तरह से खून बोलते हैं वो, है ना। तो हमारी बॉडी में उन्होंने कहा छः लीटर है, तो ये ये क्या बोलते हैं, वो हेमोग्लोबिन कंटेंट आपको बताते हैं। जो आपकी बॉडी में हेमोग्लोबिन होता है ना, जब आप ब्लड टेस्ट कराना जाते हो वो आपको हेमोग्लोबिन बताते हैं कि आपकी बॉडी में हेमोग्लोबिन है जो साढ़े तेरह से लेकर साढ़े सत्रह ग्राम के बीच में होना चाहिए। मेल एडल्ट मेल की बात करेंगे तो इसके बीच में वैरी करता है, ठीक है। ये आपका हेमोग्लोबिन होता है, ये साढ़े तेरह ग्राम पूरे बॉडी में नहीं होता, एक हंड्रेड एम एल की बात करोगे सिर्फ हंड्रेड एम एल में जो है वो इतना होना चाहिए, तो आप बोलोगे ठीक है मेरा ब्लड ग्रुप वगैरह, मतलब एवरेज इतना रहता है, समझ गए हो। तो वो हेमोग्लोबिन काउंट होता है। और ये आरबीसी कितने हैं कितने नहीं, इसको मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट होते हैं, उसे बोलता है हेमोसाइटोमीटर। इस हेमोसाइटोमीटर की वजह से, इसकी हेल्प से आप आरबीसी वगैरह मेजर वगैरह करते हो। और आरबीसी वगैरह की बात करें, इनका काम क्या भाई, प्लाज्मा तो हमने देख लिया भाई क्या क्या काम कर रहा था, आरबीसी क्या क्या काम करता है वो भी देख लो। जो हमने सांस ली है, हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, रिलीज कर रहे हैं, इस तरह से बेसिक एग्जाम्पल आप बचपन में पढ़ते हो कि हम ऑक्सीजन वगैरह इनहेल करते हैं, है ना। हालांकि इसमें से कुछ कंसेप्ट ठीक है, लेकिन फिलहाल मान के चलो सब कुछ ठीक है, हम ऑक्सीजन लेते हैं, सी ओ टू छोड़ते हैं, ठीक है। अब हमने ऑक्सीजन ले ली, ये क्या ऐसे घूमती जाएगी? नहीं, ये भी ब्लड से होकर जाएगी। तो ब्लड का कौन सा हिस्सा जो है वो ऑक्सीजन या फिर सी ओ टू को ट्रांसपोर्ट करेगा? तो भाई ये आरबीसी ही है जो उसको ट्रांसपोर्ट करने का काम करते हैं, समझ आ गया। तो प्लाज्मा की बात की तो डाइजेस्टेड फूड था उसको कौन ट्रांसपोर्ट कर रहे थे? प्लाज्मा ट्रांसपोर्ट कर रहा था। और आरबीसी क्या करता है? आरबीसी जो है वो ऑक्सीजन या फिर सी ओ टू की बात करेंगे, इसको ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। इतना आपको समझ आ गया, यहाँ पे भी किसी तरह की डिफिकल्टी आपको नहीं होगी। उनका काम काम क्या होता है वो भी आपको पता होना चाहिए।
आरबीसी की डेफिशिएंसी हो जाती है, यानी कि अगर हेमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी आपकी बॉडी में, एनीमिया की बीमारी होती है खून की कमी, वो हेमोग्लोबिन कंटेंट आपकी बॉडी में कम हो जाता है। और ये इनका ग्रेव यार्ड का तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, मतलब आरबीसी खत्म हो जाएंगे, वो डिस्ट्रॉय कहाँ पर होंगे, स्प्लीन में जाके डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। यानी कि आरबीसी बनते कहाँ पर, ये बोन मैरो में बनते हैं, और उनका ग्रेव यार्ड क्या है, ये स्प्लीन में जाके खत्म हो जाएंगे। ये बेसिक कंसेप्ट है आरबीसी को लेकर, आपको ये सब भी पता होना चाहिए। इसके बाद आगे चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड की बात कर लेते हैं, एक सेकंड रुक जाओ। चलो आरबीसी हमने कवर कर लिया, अब हम चलते हैं आगे डब्ल्यूबीसी की तरफ। रेड ब्लड सेल्स कवर कर लिए, अब हम चलते हैं वाइट ब्लड सेल्स की तरफ। तो जैसे उनका एक अलग नाम था, डब्ल्यूबीसी का भी अलग नाम होता है। तो डब्ल्यूबीसी का नाम क्या होता है भाई, ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है इनको। समझ गए। यहाँ पे इनकी ज़िंदगी कितनी होती है बेचारों की, ये पाँच से लेकर बीस दिन तक ही जी पाते हैं, फिर ये वापस दोबारा बनते जाएंगे। तो आगे अगर हम बात करेंगे इनका काउंट कितना होता है, वहाँ पे हमने कितना बढ़ता है, फोर से फाइव मिलियन। यहाँ पर कितना काउंट होता है, चार हज़ार से लेकर ग्यारह हज़ार तक का काउंट रहता है यहाँ पे जब हम बात करते हैं डब्ल्यूबीसी की। यहाँ पे अब ठीक रह रहा होगा ना, ठीक है, ओके। यहाँ पे इनके काउंट की बात करेंगे तो चार हज़ार से लेकर ग्यारह हज़ार, वो कहाँ चार लाख से पाँच लाख तक आपको देखने को मिल रहे थे आरबीसी की जब हम बात कर रहे थे। और डब्ल्यूबीसी की जब हम बात करते हैं चार हज़ार से ग्यारह हज़ार तक, मतलब बहुत कम नंबर होता है डब्ल्यूबीसी का अगर हम कंपैरिजन करेंगे बाकियों से। क्या इनमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है? हाँ बिल्कुल इनमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है भाई। प्लाज्मा तो खाने को ट्रांसपोर्ट करने का काम कर रहा था, आरबीसी ऑक्सीजन और सीओ टू को ट्रांसपोर्ट कर रहा था, तो डब्ल्यूबीसी क्या कर रहा है, डब्ल्यूबीसी आपकी बॉडी को डिजीज से बचाने का काम करता है, है ना, इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। कोविड के टाइम पे तो कहते हैं ना इम्यूनिटी बढ़ानी है, इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करना है, भाई वाइट ब्लड सेल्स ही थे जो वो काम करते हैं इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने का। अगर ये स्ट्रॉन्ग हो गए तो आपकी बॉडी में कोई भी प्रॉब्लम वगैरह होती है, अगर आप जल्दी से ठीक हो जाते हो इसका मतलब कि आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग है, वो बाहर से जो भी आ रहा है आपकी बॉडी में अटैक कर रहा है उसे फाइट करेंगे और जीत जाएंगे। अगर जीत के इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग है, अगर बेचारे हार गए तो आप बीमार पड़ जाओगे, इम्यून सिस्टम वीक है तो बॉडी को आपके एक्सटर्नल आपकी बॉडी के अंदर कुछ भी चीज़ आ गई है ना, तो उसे फाइट कौन करता है, अगर वो चीज़ बेकार है तो फाइट कौन करेगा भाई, वो डब्ल्यूबीसी फाइट वहाँ पर करते हैं। इसी तरीके से अगर हम प्लेटलेट्स की बात करेंगे, हमने आरबीसी का कर लिया, डब्ल्यूबीसी कर लिया, लास्ट में प्लेटलेट्स की बात करते हैं। आरबीसी का नाम था अर्थोसाइट्स, डब्ल्यूबीसी का नाम है ल्यूकोसाइट्स और प्लेटलेट्स का नाम क्या होता है थ्रोम्बोसाइट्स। तीनों के नाम हमने देख लिए। एक का लाइफ स्पैन अलग था, एक का लाइफ स्पैन अलग था, इसका लाइफ स्पैन थोड़ा और अलग देखने को मिलता है। इसका काउंट कितना है, डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख तक। वो चालीस पचास लाख चल रहे थे, ये चार हज़ार से ग्यारह हज़ार हो गए, ये डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख तक चलते हैं। तो जो ब्लड क्लॉट होता है उसमें काम करते हैं ये। अब देखो हमने कहा कि पूरे ब्लड में ज़्यादा कंटेंट किसका है, पूरे जब हमने ब्लड की बात की तो वहाँ पे ज़्यादा क्या था, प्लाज्मा था। लेकिन हमने जब बात की थी कि ब्लड कार्पसल्स की, ब्लड कार्पसल्स में ज़्यादा क्या था, उसमें आरबीसी ज़्यादा थे। आपको देख के ही पता लग गया होगा, आरबीसी चालीस लाख से पचास लाख चल रहे थे, डब्ल्यूबीसी चार हज़ार से ग्यारह हज़ार हैं, प्लेटलेट्स डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख। सबसे ज़्यादा आरबीसी, फिर प्लेटलेट्स, फिर डब्ल्यूबीसी।
तो भाई आपको जैसे कहीं पे कट वगैरह लग जाता है, वहाँ पे फिर क्लॉट बन जाता है ना, वो काम कौन करता है भाई? प्लेटलेट्स काम करते हैं। अगर नहीं बनेगा तो खून तो खराब होता जाएगा, कोई निकलता जाएगा। तो डेंगू के टाइम पे प्लेटलेट्स आपके कम हो जाते हैं। नॉर्मल मार्क कितना इनका डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख है ना, ये कम हो जाएंगे डेंगू के टाइम पे। तो तीनों जो हमारे पास सेल्स वगैरह थे, उनका बेसिक फंक्शन वगैरह क्या है, वो सब कुछ आपको समझ आ गया होगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। अभी तक अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को शेयर आपने ज़रूर करना है। ये आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो नहीं कर रहे हो, आपके कोई मतलब कज़न वगैरह कुछ भी ऐसा जो एट्थ क्लास में पढ़ते हैं, नाइन्थ में पढ़ते हैं, टेंथ में पढ़ते हैं, उनके लिए भी उनके सिलेबस में ये टॉपिक रहता है, आप उनसे भी ये वीडियो शेयर कर सकते हो और हमारी हेल्प कर सकते हो, ठीक है। तो बाकी भाई वीडियोस को ज़रूर शेयर करना, सपोर्ट करते रहना, तो ये ज़रूरी है। हम थोड़ा मोटिवेशन मोटिवेशन मिलेगी और हम आपके लिए और बेहतर तरीके से काम करते रहेंगे। ब्लड ग्रुप की बात करते हैं, <clears throat> ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी। अब देखो ब्लड के बारे में बेसिक बेसिक डाटा हमने कवर कर लिया कि ब्लड क्या होता है, उसकी टाइप्स वगैरह पढ़ ली। अब यहाँ पे कुछ छोटे से कंसेप्ट और देख रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। ब्लड ग्रुप और ब्लड ग्रुप बोल रहा हूँ मैं, ब्लड ग्रुप होता है ना सभी का <clears throat> अलग अलग ब्लड ग्रुप होता है। इस ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी किसने की थी पहली बार? कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। भाई कहाँ चले गया, ये रहा। कार्ल लैंडस्टीनर ने जो है वो पहली बार ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी करी थी। और जो सबका अलग अलग ब्लड ग्रुप होता है वो किसके कारण होता है? इस ग्लाइकोप्रोटीन के कारण होता है। देखो एक होता है यूनिवर्सल डोनर। यूनिवर्सल डोनर कौन सा ब्लड ग्रुप है? ओ नेगेटिव। ओ नेगेटिव वो ब्लड ग्रुप है जो किसी को भी खून दे सकता है। और रिसेप्टर कौन सा है? ए बी। जो ए बी है वो किसी से भी खून ले सकता है। किसी का ब्लड ग्रुप ओ है ना, वो किसी को भी खून दे सकता है। और अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए बी है वो किसी से भी खून ले सकता है। इतना आपको समझ आ गया। Blood group A B A B O इसी तरह का होता है और इसमें आर एच फैक्टर आ जाएगा अगर तो वो पॉजिटिव या नेगेटिव होता जाएगा ना। A positive A negative, B positive B negative, A B positive A B negative, O positive O negative, ऐसे चलता जाएगा। हम जब हम बात करते हैं ब्लड ग्रुप ए की बात करते हैं, इसमें कौन सा एंटीजन होता है भाई? अभी शॉर्ट में समझा रहा हूँ आपके लिए इतना इनफ रहने वाला भी, ठीक है, टाइम कम है। ब्लड ग्रुप ए की बात करेंगे, इसमें एंटीजन ए होता है। ब्लड ग्रुप बी में एंटीजन बी होता है। ब्लड ग्रुप बी में ए बी में दोनों एंटीजन होते हैं और ए में बेचारा कोई भी एंटीजन नहीं होता। इनके एंटीजन के अपोजिट एंटीबॉडी भी बनती है, ठीक है। ब्लड ग्रुप ए में अपोजिट एंटीबॉडी बनेगी, बी वाली बन जाएगी, बी में ए वाली बन जाएगी, ए बी में कोई भी नहीं बनेगी और ओ में ए और बी दोनों की एंटीबॉडी बन जाएगी। इतना भी आपको समझ आ गया, यहाँ पे भी किसी तरह का डाउट आपको नहीं रहेगा। हम आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। ब्लड ग्रुप अगर ए की बात करेंगे भाई, ये किस किस को खून दे सकता है? <clears throat> ब्लड ग्रुप ए जो है वो किसको खून दे सकता है? ये ब्लड ग्रुप ए को तो खून दे ही सकता है, ए बी को भी खून दे सकता है। भाई ए बी को क्यों दे सकता है? क्योंकि हमने कहा ए बी तो यूनिवर्सल रिसेप्टर है, वो किसी से भी खून ले लेगा, तो वो ए से भी ले लेगा, वो बी से भी ले लेगा, ए बी से भी सबसे खून ले लेगा ना, वो तो टेंशन ही नहीं है। तो ब्लड ग्रुप ए किसको दे सकता है? ए को तो देगा ही देगा, ए बी को भी खून दे देगा। ब्लड ग्रुप बी की बात करते हैं, वो किसको ब्लड देगा? बी को तो देगा ही देगा, ए बी को भी दे देगा। ए बी तो भाई ए बी को देगा और ओ तो सबको दे सकता है, क्योंकि ओ तो यूनिवर्सल डोनर था ना, वो सबको डोनेट कर सकता है। ये आपको समझ आ गया होगा। अगर हम बात करेंगे ब्लड ग्रुप ए की बात करेंगे, ये किस किस से खून ले सकता है, कैन रिसीव, ये किससे खून ले सकता है? तो भाई ब्लड ग्रुप ए जिसका पास है वो ए से तो खून ले सकता है, ओ से भी ले सकता है, क्योंकि ओ तो डोनर है, सबको डोनेट कर देगा।
बी जो है वो बी से खून ले सकता है और ओ से भी ले सकता है। ए बी जो है वो सबसे खून ले सकता है, ठीक, क्योंकि रिसिप्टर है। आगे बात करेंगे ओ की बात करेंगे तो ओ जो है भाई सिर्फ ओ से ब्लड ग्रुप ले सकते हैं। देखो भाई ओ को अगर खून देना हो सिर्फ ओ वाला बंदा ही चाहिए जिसका ओ नेगेटिव वगैरह होगा, इस तरह से करके। इतना आपको कहानी समझ आ गई। ये बेसिक कंसेप्ट जो थे ब्लड वाले टॉपिक आपको समझ आ गए होंगे। इसी के साथ हम आगे चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्लाइड की जब हम यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे हम बात करते हैं हमारे ह्यूमन हार्ट का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। ब्लड वाला चैप्टर समझ आ गया, ब्लड के बेसिक्स कंसेप्ट समझ आ गए। अब हम अपने हार्ट के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, दिल के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ह्यूमन हार्ट की बात करेंगे, ये एक पंपिंग ऑर्गन है। <clears throat> कुछ क्वेश्चन मैं बाद में भूल ना जाऊँ, आपसे पहले पूछ लूँगा। जैसे हम पढ़ेंगे हमारा ह्यूमन हार्ट जो चार चैम्बर वाला होता है, इसमें चार चैम्बर हैं, इस तरह से दो, इस तरह दो, इस तरह चार चैम्बर होते हैं। फिश के तीन चैम्बर होते हैं। आप मुझे बाकी बताओ सांप के कितने चैम्बर होते हैं, या स्नेक आपको बताते हैं लिजर्ड के कितने चैम्बर होते हैं, एम्फीबियंस के कितने चैम्बर होते हैं, रेप्टाइल्स के कितने चैम्बर, ये सारे जो हैं वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ इनमें कितने चैम्बर वगैरह होते हैं। जैसे हमने कहा हमारे में चार चैम्बर होते हैं, हमारी सर्कुलेशन डबल होती है। इसी तरीके से बाकियों के कितने कितने चैम्बर होते हैं वो आपने सर्च करके कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, जिसको पता है वो ऑलरेडी करेगा, ठीक है। अब हमें समझना स्टार्ट करते हैं इसको। ह्यूमन हार्ट की दिल की बात करेंगे, पंपिंग ऑर्गन है, मतलब हमारी बॉडी में खून पूरी जगह एक जगह से दूसरे एंड तक जा रहा है, ये अपने आप तो जा नहीं सकता ना, है ना। जैसे अगर हम बात एक बेसिक से एग्जांपल होती है उसको समझाने के लिए, जैसे हमारे घर में पंप वगैरह लगे होते हैं, पानी को अपने टैंक तक ले जाना है, ऊपर तक ले जाना है, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं कि पानी अपने आप छत में चला जाएगा, है ना, उसके लिए पंप लगाते हो घर में तभी छत में जाता है। तो हमारी बॉडी में अगर खून नीचे आ गया वापस ऊपर कैसे आएगा, तो खून को पंप करने का काम कौन कर रहा है भाई, ये दिल ही कर रहा है, तभी इसे पंपिंग ऑर्गन कहा जाता है। जितना आपको फिस्ट होती है, मुट्ठी होती है, उसी की साइज इतना होता है, ऐसे माना जाता है। और एवरेज इस साइज़ की बात करेंगे, वेरी करता है मेल टू फीमेल, लेकिन एवरेज साइज़ की वेट करेंगे दो सौ नब्बे से लेकर तीन सौ बीस ग्राम तक इसका जो है वो वेट रहता है, आप इतना समझ सकते हो। देखो चार चैम्बर होते हैं, जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ आपको यहाँ पे। ये हमारा दिल रहा, ह्यूमन हार्ट रहा, हमारा दिल रहा, इसमें चैम्बर्स की बात करेंगे। देखो एक चैम्बर इस तरफ है, एक चैम्बर इस तरफ है, एक चैम्बर इस तरफ है, एक चैम्बर इस तरफ है। ये चार तरह के चैम्बर आपको देखने को मिलते हैं। एक वॉल्व इस तरफ होते हैं इनके बीच में, एक वॉल्व इसको बोलते हैं बाइक, एक होती है ट्राइकोस्पिड वॉल्व, एक होती है बाइकोस्पिड वॉल्व, समझ गए हो? ये भी आपको पता होगा इसके बारे में। फिलहाल चार चैम्बर कौन से कौन से, देखो ऊपर की तरफ होते एट्रियम वाले, नीचे की तरफ होते वेंट्रिकल वाले। जो इस तरफ है वो राइट एट्रियम हो जाएगा, जो इस तरफ है वो लेफ्ट एट्रियम हो जाएगा। जो नीचे की तरफ वेंट्रियल, वेट्रियम या वेंट्रिकल, इस तरफ राइट वेंट्रिकल हो जाएगा, इस तरफ लेफ्ट वेंट्रिकल हो जाएगा। तो ये कंसेप्ट आपको समझ आ रहे होंगे। चार चैम्बर थे, इस तरफ हमारे पास एट्रियम आ गए, इस तरफ हमारे पास वेंट्रिकल आ गए। तो यहाँ पे right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle, इसमें किसी तरह का डाउट आपको नहीं आ रहा होगा। ये क्लियर हो गया। हम यहाँ पे और बात कर लेते हैं। देखो ह्यूमन हार्ट की बात करें, अगर आपको साइज़ वगैरह पूरा एक्यूरेट वगैरह चाहिए तो आप यहाँ पे देख लो, इसकी डायमेंशंस देख लो भाई, साइज़ किस तरह का रहता है। वेट आपको बता दें मेल और फीमेल का आपके सामने स्क्रीन में है। और इसका जो यहाँ पे लिखा होगा वेट जो है वो बढ़ता जाता है, एक टाइम पीरियड होता है तब तक आपका जो ह्यूमन हार्ट का साइज़ है वो बढ़ता रहता है। इस तरह की यहाँ पे बातें करेंगे। लोकेशन वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा, स्टोर कहाँ पर होता है, ठीक है।
आगे चलते हैं और डिटेल से यहाँ पे देख लेते हैं। राइट वेंट्रिकल की बात करेंगे, इनकी थिकनेस वगैरह बताई हुई, जैसे राइट वेंट्रिकल की बात करें इसकी थिकनेस इतनी होती है, लेफ्ट वेंट्रिकल की थिकनेस इतनी होती है, चार चैम्बर में डिवाइड किया हुआ है। ह्यूमन हार्ट की बात करें तीन लेयर से बना होता है, तीन लेयर के नाम कौन से कौन से हैं? Epicardium, myocardium, endocardium. Epi, myo, endocardium. Cardium ये तो आपको पता है दिल से जुड़ा होता है, कार्डियक, कार्डियक ये दिल से जुड़ा होता है। तीन लेयर्स होती हैं हमारे ह्यूमन हार्ट की, है ना। दो आर्टरिया होते हैं, दो वेंट्रिकल्स होते हैं, आपको बता दिया, और चार तरह की वॉल्स इसमें होती हैं। ये बेसिक से कंसेप्ट आपको समझने पड़ेंगे, आपको देखने पड़ेंगे, आपको समझ आ गया यहाँ पे, ठीक है। इसी तरीके से आगे चलते हैं और जो इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं भाई, और क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है यहाँ पे। यहाँ पे पहले इसके बारे में पढ़ लेते हैं कुछ बेसिक वगैरह, काम वगैरह कैसे करता है, फिर बाकी डिटेल्स देखना स्टार्ट करेंगे। देखो मैं आपको शॉर्ट में पहले समझा दूँ ह्यूमन हार्ट के बारे में कैसे काम करता है। जैसे हमारे पास ये रहा, हमारे पास ये आपको सेक्शन देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर होगा क्या, जो हमारी बॉडी में गंदा खून है, देखो हमारी बॉडी में होता क्या है, एक होता है गंदा खून, एक होता है अच्छा खून। गंदा खून मतलब जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, अच्छा खून जिसमें ऑक्सीजन है। जिसमें ऑक्सीजन है यानी कि जो प्योर ब्लड है हमारी बॉडी में उसको बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड, समझ गए हो। जिस जिस ब्लड में हमारे पास क्या है, ऑक्सीजन वगैरह पड़ी है, उसे कहते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड। जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, जो गंदा खून है, उसको बोलेंगे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो आपको समझ आ गया, एक होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, एक होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, समझ गए हो। हमारी तरह में हमने कहा ना जो ब्लड कैरी वगैरह करता है, जैसे एक तरह से एक तरह के होते हैं हमारे पास यहाँ पे, एक सेकंड रुक जाओ, यहाँ पे थोड़ा आगे चलते हैं, फिर आपको थोड़ा स्क्रीन से दिखाता हूँ, फिर आपको क्लियर होता जाएगा। जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, हालांकि यहाँ पे भी नहीं लिखा हुआ, मैं आपको वहीं से समझाता हूँ, वहीं से आपको क्लियर होगा। देखो इसको मैं जूम कर लेता हूँ। एक होती है हमारे पास आर्टरीज, एक होती है वेन्स। कहते हैं नस वगैरह है, जैसे इंजेक्शन वगैरह लगता है आपको आर्टरीज वेन्स वगैरह, वहाँ पे आप पढ़ते हो उसके बारे में, वेन में इंजेक्शन वगैरह लगाया जाता है, इस तरह से करके आर्टरीज वेन्स के बारे में पढ़ते हैं, समझ गए। आर्टरीज हमेशा क्या कौन सा ब्लड कैरी करती हैं, ये हमेशा प्योर ब्लड कैरी करेंगे, यानी कि कौन सा ब्लड कैरी करेंगे ये आर्टरीज की जब हम बात करते हैं ये प्योर ब्लड कैरी करते हैं, इसका मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन कैरी करता है, आर्टरीज। और इम्प्योर ब्लड को कौन कैरी करती है, वेन्स, यानी कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कौन कैरी करता है, वेन्स कैरी करते हैं। आर्टरीज प्योर ब्लड को कैरी करती हैं, इनका प्रेशर भी ज़्यादा होता है। अगर इनका प्रेशर ज़्यादा है तो मुझे बताओ आर्टरीज थिक होनी चाहिए थिन होनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा प्रेशर मूवमेंट कर रहा है, अगर थिन होगी पतली होगी तो फट सकती है ना, तो इसीलिए आर्टरीज जो है वो थिक होती है साइज में। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ रहा था आर्टरीज थिन होती है थिक होती है, तो आर्टरीज थिक साइज की होती है। थिक साइज की क्यों होती है भाई, क्योंकि इनमें प्रेशर ज़्यादा होता है, इसीलिए थिक साइज की होती हैं, और वेन्स थिन साइज की होती हैं। आर्टरीज में प्योर ब्लड कैरी करते हैं, प्योर ब्लड जो कैरी करते हैं आर्टरीज वगैरह की, आपको इतना समझ आ गया होगा। अब यहाँ पर है क्या, देखो हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में जब जो इम्प्योर ब्लड था यानी कि डीऑक्सीडेटेड ब्लड होता है, वो पहले इंफीरियर वेना कावा वाली साइड से होता हुआ इस पूरी मूवमेंट करता हुआ कहाँ पे एंट्री करता है, इस राइट एट्रियम में एंट्री करता है, है ना। ये यहाँ से होता आपको देखने को मिल रहा होगा राइट एट्रियम में एंट्री कर रहे हैं। जब इस ब्लड ने राइट एट्रियम में एंट्री कर ली, इसके बाद ये कहाँ पे जा रहा है, इस वाले सेक्शन में, राइट वेंट्रिकल में सेक्शन में जा रहा है। और यहाँ पे आपको वॉल देखने को मिल रही है, इस तरह से वॉल ये ओपन हुई है ना, इस तरह से ओपन हुई ताकि ब्लड मूवमेंट कर सके।
अब ये वन साइड वॉल्व होती है, ये यहाँ से खून ने एक बार एंट्री कर ली नीचे की तरफ, अब खून वापस ऐसे मूवमेंट करके वापस ऊपर की तरफ नहीं जा सकता है। ये वॉल्व वही काम करते हैं, ट्राइकुस्पिड वॉल्व बोलते हैं, ये वही काम करते हैं एक साइड का ब्लड का फ्लो हो। तो मैं आपको मूवमेंट दिखाता हूँ, जो पहले गंदा खून था वो कैसे आया, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की बात करेंगे, वो राइट एट्रियम में आ रहा है, राइट एट्रियम से तो वो राइट वेंट्रिकल में जाता है, इसके बाद वो लंग्स वाले सेक्शन में जाता है, लंग्स वाले सेक्शन में वो प्योर हो जाएगा, यानी कि उसमें ऑक्सीजन मिक्स हो जाएगी। फिर प्योर होने के बाद जो खून है वो कहाँ पे एंट्री करेगा, लेफ्ट एट्रियम में एंट्री करेगा, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में एंट्री करता हुआ या फिर एओर्टा से तो पूरी बॉडी में मूवमेंट करेगा। कैसे आपको बताया मैंने, ह्यूमन हार्ट मैंने आपको बताया चार चैम्बर हैं, एक है राइट एट्रियम, एक है लेफ्ट एट्रियम, एक है राइट वेंट्रिकल, एक है लेफ्ट वेंट्रिकल। पहले जो गंदा खून था वो यहाँ पे एंट्री करता है, फिर यहाँ से यहाँ पे एंट्री करेगा, फिर लंग्स वाले सेक्शन में जाएगा, जब लंग्स प्योर कर लेंगे फिर वो लेफ्ट एट्रियम में आएगा, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा, फिर एओर्टा से होते हुए पूरी बॉडी में सर्कुलेशन करेगा। इस तरह से ब्लड की मूवमेंट होती है, तो हमारी बॉडी में डबल सर्कुलेशन होती है। इतना भी आपको समझ आ गया होगा, ये कंसेप्ट आपको समझ आ रहे होंगे। अब हम चलते हैं दूसरी इमेज की तरफ, वहाँ से और थोड़ा क्लियर करने के लिए वहाँ से और अच्छे से समझ लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। एक सेकंड रुक जाओ, इसको थोड़ा जूम आउट कर लूँ, आगे चलते हैं। अब यहाँ पर देखो भाई, ये रहा हमारे पास ह्यूमन हार्ट का सेक्शन आपको देखने को मिल रहा होगा। देखो यहाँ पे जो इंफीरियर वेना कावा सेक्शन आपको देखने को मिल रहा है, कहाँ आ गया भाई यहाँ पे, ये रहा ह्यूमन हार्ट आपके सामने स्क्रीन में, ये आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या हो रहा है, ब्लड की मूवमेंट देखो आपके सामने इमेजेस भी आ रही हैं। ये राइट एट्रियम वाला सेक्शन है, यहाँ पे खून यहाँ से कहाँ पे जा रहा है, ये वॉल आपको देखने को मिल रहा है, ट्राइकुस्पिड वॉल दिखा हुआ है। यहाँ से खून कहाँ पे जा रहा है, इस राइट वेंट्रिकल में जा रहा है, राइट ऑरिकल से राइट वेंट्रिकल में चला गया, समझ गए हो। फिर इसके बाद खून कहाँ पे जा रहा है, इसके बाद खून जो है वो लंग्स वाले सेक्शन में जा रहा है। लंग्स वाले सेक्शन में जब वो खून प्योर हो जाएगा, प्योर होने के बाद खून कहाँ पे एंट्री करेगा, इस लेफ्ट एट्रियम में एंट्री करेगा। फिर लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, फिर एओर्टा से होते हुए पूरी बॉडी में सर्कुलेशन करेगा। तो चार चैम्बर में कैसे ब्लड की मूवमेंट हो रही है, इतना तो आपको समझ आ ही गया होगा। ये जो सेप्टम वाला पोर्शन आपको देखने को मिल रहा है ना, या कहाँ गया ब्रश वगैरह, सेप्टम वाला पोर्शन देखने को मिल रहा होगा ना, ये हार्ट को एक्चुअली में इस तरह से दो हिस्सों में डिवाइड कर देता है। राइट वाले हिस्से को अलग कर देगा, लेफ्ट वाले हिस्से को अलग कर देता है, समझ गए हो। ये आपको बेसिक कंसेप्ट यहाँ पे आपको ये भी समझ आ रहे होंगे। तो यहाँ पे किसी तरह की डिफिकल्टी आपको नहीं होनी चाहिए, ये वर्किंग आपको बेसिक बेसिक आइडिया लग गया होगा। अब मैंने आपको बताया था जो आर्टरीज हैं वो क्या करती हैं, प्योर ब्लड कैरी करती हैं, और जो वेन्स है वो इम्प्योर ब्लड कैरी करते हैं। उसके एक्सेप्शनल केसेस यहाँ पे देखने को मिलते हैं। देखो यहाँ पर क्या है, ये इम्प्योर ब्लड आ रहा था ना, इम्प्योर ब्लड, इम्प्योर ब्लड कहाँ पे जा रहा है, लंग्स में जा रहा है। तो जब अगर इम्प्योर ब्लड लंग्स में जा रहा है तो इम्प्योर ब्लड को ले जाने के लिए कौन होना चाहिए, वेन्स होने चाहिए। लेकिन यहाँ पे इम्प्योर ब्लड को वेन्स नहीं लेके जाती हैं, यहाँ पे कौन लेके जाती है, आर्टरी लेके जाती है। उस आर्टरी का नाम क्या होता है, उस आर्टरी को कहते हैं पुल्मोनरी आर्टरी, पुल्मोनरी आर्टरी कहा जाता है। तो ये एक्सेप्शनल केस है जहां पर क्या हो रहा है, प्योर इम्प्योर ब्लड जो है वो आर्टरी कैरी कर रही है। ऐसे आर्टरी अभी तक क्या कर रही थी, हमेशा प्योर ब्लड को कैरी कर रही थी, लेकिन जैसे पुल्मोनरी आर्टरी की टर्न आई, इसने तो गंदे खून को कैरी करना स्टार्ट कर दिया। वहीं दूसरी तरफ जब हम बात करेंगे, लंग्स से यहाँ पे ब्लड जो है वो प्योर हो गया था, प्योर होने के बाद वो लंग्स में, लंग्स के बाद वो लेफ्ट एट्रियम में आ रहा था।
प्योर ब्लड को आर्टरीज कैरी करती थी ना, लेकिन यहाँ पे भी एक्सेप्शनल केस आ जाता है, यहाँ पे वेन कैरी करती है और उस वेन का नाम क्या है, पल्मोनरी वेन। तो आपको एक्सेप्शनल केसेस देखने को मिल गए, पल्मोनरी आर्टरी वाला और पल्मोनरी वेन वाला जो उल्टा काम कर रहे हैं, बाकी सब ओके ओके था। तो ह्यूमन हार्ट का जो बेसिक काम वगैरह कैसे करता है आपको वो सब कुछ भी यहाँ पे समझ आ गया होगा, वो भी आपको देखने को यहाँ पे मिल रहा होगा। इसी तरीके से आगे चलते हैं यहाँ पे और देख लेते हैं यहाँ पे और क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हमारी बॉडी में सबसे बड़ी वेन होती है कौन सी है भाई? सबसे बड़ी वेन की बात करेंगे वो इन्फीरियर वेना कावा ही होती है, और सबसे बड़ी आर्टरी जो है वो एओर्टा ही होती है। हमारे ह्यूमन हार्ट की बात करेंगे साउंड कैसी होती है, लब डब, ये इसकी साउंड होती है। और कितने टाइम बीट्स करता है एक मिनट में, जो एवरेज रहता है वो, हालांकि हमेशा इतना नहीं रहता, ज़्यादा होता थोड़ा सा, एवरेज 72 बीट्स पर मिनट कहा जाता है, इतना एवरेज होना चाहिए। ब्लड प्रेशर होता है ना, आप ब्लड प्रेशर देखेंगे अभी, अगर ब्लड प्रेशर आपका ज़्यादा हो जाएगा उसको बोलते हैं हाइपरटेंशन, और अगर आपका ब्लड प्रेशर कम रहेगा उसको बोलते हैं हाइपोटेंशन। इतना भी आपको समझ आ गया होगा, इसमें किसी तरह की डिफिकल्टी आपको नहीं हो रही होगी। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ pressure greater in veins, pressure veins में ज़्यादा होता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ी मिस्टेक होगी, इसको करेक्ट कर लेना, प्रेशर जो है वो आर्टरीज में ज़्यादा होता है। क्लियर हो गया, इसमें भी किसी तरह की डिफिकल्टी आपको नहीं हो रही होगी। आगे देख लेते हैं और कंसेप्ट वगैरह यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे, हाँ आपको एक चीज़ बताना चाहता था, यहाँ पे एक ऐसे नोड होती है, यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पर, यहाँ पर जो ये ऊपर वाला सेक्शन है ना, ये, अ, एट्रियम वगैरह वाला, यहाँ पे एस ए नोड आपको देखने को मिल रही है, इसे एस ए नोड कहा जाता है। अब जैसे हमने कहा था कि भाई हमारा पंप जो है, घर में पंप लगा होता है, वो पानी को ऊपर टैंक तक ले जाएगा, वाटर टैंक तक ले जाएगा। अब आप घर में पंप ला के रख दोगे तो क्या काम करना स्टार्ट कर देगा, उसको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, जैसे उसको कनेक्शन मिल जाएगा इलेक्ट्रिसिटी का, वो काम करना स्टार्ट करेगा। वैसे ही हमारा ह्यूमन हार्ट है, इसको भी इलेक्ट्रिसिटी चाहिए भाई, वो कौन प्रोवाइड करता है, यहाँ पे एस ए नोड होती है, साइनो एट्रियल नोड होती है, एस ए नोड ये वो काम करती है, थोड़े इलेक्ट्रिसिटी वाला वगैरह वाला काम करती है, जिससे क्या होता है हमारा हार्ट जो पंप करने का काम करता रहता है, समझ गए हो। तो कई बार आपने देखा होगा, बोल दो पेस मेकर लगा किसी को ना, ये पेस मेकर आपको दिखा भी देता हूँ, ये आपको पेस मेकर देखने को मिल रहा होगा, ये वाला, इसमें देखने को मिल रहा होगा, इलेक्ट्रोड्स वगैरह भी देखने को मिल रहे होंगे ना, ये इलेक्ट्रो, एक कहाँ चला गया यार पेस मेकर, ये देखो किसी को पेस मेकर लगा हुआ है यहाँ पर, ये रहा वो पेस मेकर, और ये इलेक्ट्रोड्स वगैरह भी बीच में गए हुए ना, तो इलेक्ट्रोड्स मतलब इलेक्ट्रिसिटी का काम कर रहे हैं। तो कभी कभी कोई ऐसे नोड काम करना खराब कर देगी, बंद कर देगी, तो वहाँ पे आपको नेचुरल लगाया जाता है पेस में, अगर हम बात करेंगे आर्टिफिशियल पेस मेकर लगाया जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई नेचुरल पेसमेकर किसे कहा जाता है, जबकि बॉडी में नेचुरल होता है, वो इसी एस ए नोड को जो है वो नेचुरल पेसमेकर कहा जाता है, क्योंकि इसके खराब होने पे हम आर्टिफिशियल पेसमेकर लगाते हैं, समझ गए हो। अगर जैसे आप वो चेक करते हो ना कि हमारी हार्ट बीट वगैरह आप चेक करो इस तरह से, अब अगर आपने देखा होगा कभी ना कभी इसके बारे में, तो ये क्या होता है, आपको करंट ही बताता है कि भाई बॉडी में करंट है या नहीं है, वो सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर लगे कि भाई काम करना खत्म कर रहा है, कुछ गड़बड़ी हो रही है, आपको पेस मेकर लगा दिया जाता है बॉडी में। आपने सुना होगा पेस मेकर वगैरह के बारे में कभी ना कभी, ये वही पेस मेकर का काम होता है, ऐसे नोड की जगह वो काम करता है। और दूसरी तरफ क्या होता है, आप जैसे मतलब ऑयली फूड वगैरह खाते हो, इस तरह कोलेस्ट्रॉल वगैरह आपकी बॉडी में बढ़ता जाएगा, ये इन पाइप से, इन वेन से या फिर आर्टरी से आपका ब्लड जो मूवमेंट वगैरह कर रहा है, तो यहाँ पे क्या थिक लेयर बनती जाएगी ना, जब खा रहे हो डाइजेस्ट नहीं हो रहा सही से, यहाँ पे चिपकता जाएगा इस तरह से, एक टाइम ऐसा होगा पूरा आपके रास्ते को ब्लॉक ही कर देगा। यहाँ से ब्लड जो निकलता था वो बेचारे को जगह थोड़ी सी कम मिल रही है और कई बार ऐसा हो जाएगा पूरी तरह से ब्लॉक हो जाएगा तो ब्लड आगे मूवमेंट ही नहीं कर पाएगा, आपको अटैक आ जाएगा, है ना। तो अगर ऐसी कंडीशन आ जाएगी, इसको दूर करने के लिए आपकी बॉडी में स्टंट लगता है। आपने स्टंट भी नाम सुना होगा, तो ये स्टंट रहता है, वेरी करता है साइज़ के हिसाब से। आपने देखा होगा <clears throat> ये हमारी ब्लड वेसल बिल्कुल अगर ओके होती तो यहाँ पर रहनी चाहिए थी, लेकिन बीच में थोड़ा एक्स्ट्रा मास आप इसको बोल सकते हो बीच में ऐड हो गया है। अब यहाँ से जो पूरा क्लॉ मतलब बंद ना हो जाए, यहाँ से ये ना कि ब्लड की मूवमेंट ही ना हो पाए, उसको बंद से रोकने के लिए बीच में पेस स्टंट लगा दिया जाता है। आपको देख स्टंट इस तरह से खुल गया, वो इतना सा रास्ता यहाँ पे मिल गया ना, जाली टाइप की है। अब वो ब्लड आराम से इससे मूवमेंट करता जाएगा और टाइम के बाद स्टंट को चेंज करना पड़ेगा फिर। यानी कि ये है ना कि भाई ये जो आपकी पाइप एक तरह से कह सकते हो, ये ब्लॉक नहीं हो रही है, ये खुल चुकी है, ब्लड आसानी से मूवमेंट वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टंट का काम वगैरह आता है, इतना भी आपको समझ आ रहा होगा। आगे देखते हैं यहाँ पे और हम बात कर लेते हैं। देखो <clears throat> ये आपको बता दिया आर्टरीज थिक होती है। एक बार जब हमारा हार्ट बीट करता है ना, उस टाइम पे 70 एम एल ब्लड को जो पंप कर लेता है, और पूरे दिन में कितना पंप करता है, 5.7 लीटर को पूरे दिन में जो है पंप करता है। हमारा जो ह्यूमन हार्ट की बात करेंगे, इतने ब्लड को पंप किया जाता है। हम बोलते हैं कि नॉर्मल बीपी कितना है, 120 बाई एटी को हम बोलते हैं नॉर्मल ब्लड प्रेशर, है ना, इसी को बोलते हैं। जो 120 वाला प्रेशर है इसको कहा जाता है सिस्टोलिक प्रेशर, और जो 80 वाला प्रेशर है इसको बोला जाता है डायस्टोलिक प्रेशर। सिस्टोलिक प्रेशर वाला टाइम कौन सा होता है, ये वो ऐसा टाइम है जब हमारा हार्ट जो कंट्रैक्ट कर रहा होता है। जब दिल कंट्रैक्ट करेगा तो प्रेशर बढ़ेगा, है ना, तो प्रेशर बढ़ेगा, उस टाइम में प्रेशर बढ़ के 120 हो जाएगा। 120 मतलब 120 एम एम ऑफ मरकरी, यानी कि अगर मेरे पास एक पाइप है उसमें मैंने मरकरी डाल दिया, तो अगर मरकरी मैंने डाल दिया और दूसरे में ब्लड डालना स्टार्ट कर दूंगा, अगर मैं ब्लड डाल दिया सिस्टोलिक प्रेशर वाला, मरकरी 120 मीटर ऊपर उठ जाएगा, 120 एम एम ऊपर उठ जाएगा, इतना प्रेशर होगा इसका, ठीक है। और जब हमारा हार्ट रिलैक्स कर रहा होगा, रिलैक्स करने के टाइम पे प्रेशर कम होगा, और अगर प्रेशर कम होगा तो वो कितना होता है, नॉर्मल के टाइम पे 80 होता है। इसी को कहा जाता है हाई प्रेशर 120, लो प्रेशर 80। तो 120 बाई 80 आपको बीपी जो चेक करते हो 120 बाई 80, वो यही होता है, ऊपर वाला 120 नीचे वाला 80, मतलब ऊपर वाला मतलब क्या हो गया, हाई वाला सिस्टोलिक, नीचे वाला डिस्टोलिक। तो 120 बाई 80 आपका बीपी होना चाहिए नॉर्मल बीपी की जब हम बात करते हैं। इतना आपको समझ आ गया होगा। ये बीपी में मेजर किसे करते हैं, ये इंस्ट्रूमेंट आपको पता है स्फिग्मोमैनोमीटर से कहा जाता है, आपने नाम ये सुना होगा स्फिग्मोमैनोमीटर वाला, स्फिग्मोमैनोमीटर, मैनोमीटर ना प्रेशर मेजर करने वाला। इस स्फिग्मोमैनोमीटर से आप क्या करते हो, ब्लड प्रेशर वगैरह मेजर करते हो। इतना भी आपको समझ आ रहा होगा, इसमें भी किसी तरह की डिफिकल्टी आपको नहीं हो रही होगी। और यहाँ पे कई सारी, जैसे आपसे मैक्सिमम प्रेशर कहाँ पर होता है भाई, मैक्सिमम प्रेशर इस तरफ होता है, जब ले, लेफ्ट ये वेंट्रिकल में पहुंच गया ना खून, अब इसने पूरी बॉडी में सर्कुलेट करवाना है, अब हमें कॉन्ट्रैक्ट करता है, कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद सबसे ज़्यादा प्रेशर आपको यहीं पे देखने को मिलता है ना। तो ये बेसिक सी चीज़ें थी यहाँ पे। अब कई सारे कंसेप्ट यहाँ पे मैं हो सकता है भूल जाऊँगा आपको बताना वगैरह, लेकिन जो भी इंपॉर्टेंट था आपको बताया, कुछ क्वेश्चन मैंने आपके सामने भी रखे हैं वो भी आपको बताना होगा। ह्यूमन हार्ट की बात करें, आपको कभी डॉक्टर के पास जाना हो, कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाओगे, क्योंकि भाई स्टडी के कार्डियोलॉजी वगैरह रहती है ना। तो इस तरह से जो और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स वगैरह हैं आपको लगता है मैंने मिस वगैरह कर दिया, तो आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है, ताकि ये जो पूरा लेक्चर जो आधा दूर अगर आपको लगता है तो वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा।
इंपॉर्टेंट जो भी डाटा था वो शेयर कर दिया। अब आपके कमेंट सेक्शन के अकॉर्डिंग पूरा लेक्चर कंप्लीट हो जाना चाहिए। बाकी वीडियोस को शेयर करते रहना, इसी तरह अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा मिलता जाएगा हम और बड़े कंटेंट आपके लिए लाते रहेंगे। मेरी कोशिश ये रहेगी कि एक ही एक दो लेक्चर में आपकी बायो खत्म कर दूँ, और लेकिन आपके रिस्पॉन्स के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, थैंक यू, जय हिंद।